शिक्षकों को कोई परीक्षा नहीं देनी पड़ेगी। पहले विभागीय परीक्षा की बात हो रही थी। चार लाख नियोजित शिक्षकों को बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। इंटरनल कमेटी की रिपोर्ट पर ड्राफ्ट तैयार होगा। शिक्षा विभाग ने कानूनी सलाह लेकर ड्राफ्ट तैयार किया है। सिर्फ कैबिनेट के मुहर लगने का इंतजार है। तो अगली कैबिनेट की बैठक में मुहर लगेगी। दो अक्टूबर को ही सीएम नीतीश तोहफा दे सकते हैं। गांधी जयंती के मौके पर घोषणा करने की तैयारी चल रही है। प्राइमरी से लेकर उच्च माध्यमिक शिक्षक अब राज्यकर्मी होंगे। तो सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है और बड़ी खुशखबरी नियोजित शिक्षकों के लिए, बिना किसी शर्त के उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा और इसको लेकर के जोर शोर से तैयारी भी की जा रही है। शिक्षकों को कोई परीक्षा नहीं देनी पड़ेगी, क्योंकि पहले विभागीय परीक्षा की चर्चा बात हो रही थी, लेकिन अब उन्हें कोई परीक्षा नहीं देनी होगी। चार लाख नियोजित शिक्षकों को बड़ी राहत मिलने जा रही है। इंटरनल कमेटी की रिपोर्ट पर ड्राफ्ट तैयार किया जा चुका है। शिक्षा विभाग ने कानूनी सलाह लेकर इस ड्राफ्ट को तैयार किया है और सिर्फ और सिर्फ अब कैबिनेट के मुहर लगने का इंतजार है। और साथ ही माना यह भी जा रहा है कि 2 अक्टूबर जिस दिन गांधी जयंती है उस दिन नीतीश कुमार तोहफा, बड़ा तोहफा दे सकते हैं। तो प्राइमरी से लेकर उच्च माध्यमिक शिक्षक राज्यकर्मी होंगे। और रजनीश हमारे सहयोगी जुड़े हैं। रजनीश, जिस तरीके से नियोजित शिक्षक लगातार आंदोलन करते रहे अपनी मांगों को लेकर के, कोई शर्त नहीं होगा, राज्यकर्मी का उन्हें दर्जा मिल सकेगा, क्या अपडेट है इस पूरे मामले को लेकर?
बिल्कुल राहुल, देखिए हमने पहले ही जानकारी दी थी कि जल्दी ही यानी अक्टूबर माह में जो है नियोजित शिक्षक जो है चार लाख, उन्हें सरकार राज्यकर्मी का तोहफा देगी। और हम सबसे बड़ा अपडेट, सबसे बड़ी जानकारी ये दे रहे हैं कि जिसका डर था, जिसकी चिंता शिक्षकों को सता रही थी कि परीक्षा को लेकर वक्त लग सकता है, सरकार परीक्षा लेकर राज्यकर्मी का दर्जा देगी, लेकिन अब इन चीजों से भी जो विराम है वो हट गया है। सबसे बड़ी जानकारी ये है कि अब सरकार बिना किसी शर्त के यानी बिना किसी परीक्षा लिए राज्यकर्मी का दर्जा देगी, जिसको लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। यहां तक कि जो महाधिवक्ता हैं उनसे विधिक सलाह ले ली गई है, उसके साथ साथ वित्त विभाग से सहमति ले ली गई है, ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है। इंटरनल कमेटी जो बनाई गई थी, जिस कमेटी की चर्चा कभी नहीं हुई थी, यानी 19 अगस्त से ही ये कमेटी काम कर रही थी और उसकी रिपोर्ट के बाद अब सरकार ने मन बना लिया है कि 2 अक्टूबर गांधी जयंती के अवसर पर ही ये घोषणा करेंगे और जिसको लेकर तैयारी शुरू हो गई है। जो हमारे पास सूत्रों से जानकारी मिल रही है कि चार हजार से अधिक करोड़ जो है, चार हजार करोड़ से अधिक जो खर्च है राज्य सरकार को और वहन करने पड़ेंगे। इससे पहले जो एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ पदों पर सरकार बहाली कर रही है, उस पर ग्यारह हजार करोड़ रुपए लगभग खर्च होंगे। यानी सरकार को जो है पंद्रह हजार करोड़ अतिरिक्त जो है बोझ सहना पड़ेगा, जिसको लेकर राज्य सरकार तैयार हो गई है। और बिना किसी सहयोग के राज्य सरकार जो है खुद के दम पर यह दावा किया गया है कि हम राज्यकर्मी का दर्जा देंगे और जिसको लेकर अब तैयारी कर ली गई है। प्राइमरी से लेकर जो उच्च माध्यमिक शिक्षक हैं, जो वर्षों से इंतजार कर रहे थे, उनके लिए बड़ा तोहफा सरकार देगी। और बता दें आपको कि कैबिनेट की बैठक आज भी हो रही है, जिसको लेकर चर्चा चल रही थी, लेकिन उन चीजों पर भी हम जरा विराम हटा दें कि आज को लेकर जो मन में चल रहा होगा शिक्षकों को कि आज बैठक में जो है मुहर लग सकती है, तो आज किसी तरह की मुहर लगने वाली नहीं है। आज की कैबिनेट बैठक में नियोजित शिक्षकों से जुड़ा मुद्दा नहीं है। अगली कैबिनेट की जो बैठक होगी उसमें नियोजित शिक्षकों के मुद्दे पर मुहर लगेगी और उसके बाद जो है राज्य सरकार घोषणा करेगी। तो इससे पहले भी इतिहास रहा है कि 2 अक्टूबर को ही राज्य सरकार जो भी रही है वो कुछ न कुछ शिक्षकों के मद में जो है घोषणा करती रही है। और इस बार भी सीएम नीतीश कुमार इतिहास को दोहराना चाहते हैं, क्योंकि वक्त नहीं है कि परीक्षा लेंगे और चार लाख नियोजित शिक्षक जो है वो इम्तिहान में बैठेंगे, फिर रिजल्ट आएगा। हालांकि एससीईआरटी से बात हुई थी, एससीईआरटी को यह जिम्मा दिया जा रहा था, लेकिन अब जो है किसी परीक्षा से नहीं गुजरना पड़ेगा और सीधे चार लाख नियोजित टीचर बीपीएससी वाले जो पास करेंगे वो, और जो नियोजित टीचर होंगे चार लाख, उन्हें एक स्केल के बराबर जो है बहाल सैलरी मिलेगी।
जी।
उसके साथ साथ ये लोग अब शिक्षक बनेंगे। तो कुल मिलाकर ये कहें कि गुणवत्ता शिक्षा से नीतीश कुमार समझौता करना नहीं चाह रहे हैं और यही वजह है कि जब तमाम तोहफा देने के लिए सरकार तैयार हो गई है। न्यूज एटीन सबसे पहले जानकारी दे रहा है और थोड़ा सा वक्त बचा है, आप देख लीजिएगा अक्टूबर माह में जो नियोजित शिक्षक है उनकी मुरादें पूरी होगी। राहुल।
चलिए बिल्कुल, तो बड़ी खुशखबरी नियोजित शिक्षकों के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए रजनीश आपका। तो कोई परीक्षा अब नहीं देनी होगी और राज्यकर्मी का दर्जा इन नियोजित शिक्षकों को मिल सकेगा।